वेल दोस्तों यूं तो हमारे बॉलिवुड में काम करने वाले ऐसे कई सारे अभिनेता हैं जो शादी शुदा हैं जो अपने खुबसूरत पत्नियों से इतना प्यार करते हैं कि उनकी खुआईशों को पूरा करने के लिए अपनी जी जान भी लगा देते हैं और उनको कभी दोखा देने के बारे में सोचते तक नहीं है लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि बॉलिवुड की उन्हीं अभिनेताओं में ऐसे भी कुछ दोखे बास अभिनेता हैं जो अपनी पत्नियों को दोखा देते हुए सरयाम पकड़े गए हैं क्योंकि उनकी पत्नियों ने रंगे हाथों सरयाम पकड़ा है जिनसे आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको मिलवाएंगे तो आईए मिलते हैं उन अभिनेताओं और उनकी खुबसूरत पत्नियों से सबसे पहले हम बात करते हैं बॉलिवूड के मुन्ना भाई यानी संजिदत के बारे में जो की अपनी दूसरी पत्नी रिया पल्लाई को धोखा देते हुए सरयाम पकड़े गए थे वो ऐसे कि वो अपनी दूसरी शादी के बाद भी अपनी तीसरी गर्फ्रेंड जो अब उ ना हो और रेस टू से मशुहूर हुए अभिनिता सैफ अलिखान ने भी अपनी पहली पत्नी अमरिता सिंग को धोका देते हुए सरयाम पकड़े गए थे जी हाँ आपको बिदा दें कि भले ही सैफ ने अपनी पहली पत्नी अमरिता से लव मेरिज की थी लेकिन इन्हों ने एक बार भी अमरिता के बारे में ना सोचते हुए बॉलिवुड की कई अभिनेत्रियों के साथ साथ करीना कपूर को भी डेट करना शुरू कर गया था बस इसी बात से नाराज होकर अमरिता ने ना सिर्फ इन्हें डिवोर्स दिया बलकि इनसे सारे रिष्टे नाते तोड लिए थे नमबर तीन पर हैं आमिर खान बॉलिवुड में हर कोई अच्छे से जानता है कि आमिर खान आज अपनी तीसरी शादी को लेकर खूब सुर्खियों में बने हुए हैं और इसलिए आज इनका अपनी दूसरी पतनी किरन राव से डिवोर्स भी हो चुका है आपको भी इनकी खुबसूरत पतनी ट्विंकल खन्ना ने धोखा देते हुए सरयाम पकड़ लिया था जी हाँ जब अक्षे कुमार फिल्म एतराज के सेट पर देसी गोल प्रियंका चोपडा के साथ काम कर वह थे तब ये उनके बेहत करीब आ गये थे प्रियंका अक्षे को कॉल भी किया करती थी जिसके चलते एक बाद ट्विंकल ने अक्षे की कॉल डिटेल देख ली थी और रंगे हाथों अक्षे को प्रियंका से बात करते हुए पकड़ लिया था नमबर पाच पर है सनी देओल आपको बता दें कि अपने धाई किलो के हाथ से मशुर हुए और गद गई थी पर जैसे तैसे सनी देओल ने उन्हें समझाया बुझा लिया था वल दोस्तों आपका क्या कहना है आप क्या कहना चाहेंगे इन धोखे बास अभी नेताओं के बारे में आप हमें अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर दें साथी साथ तमाम प्राइब जरूर कर लें